नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि tuspel ls 1 syrup का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, tuspel ls 1 syrup को कैसे लेना चाहिए और tuspel ls 1 syrup की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि tuspel ls 1 syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। tuspel ls 1 syrup का उपयोग बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। tuspel ls 1 syrup बलगम को पतला करती है और फेफड़ों में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है। इसके अलावा अस्थमा और सीओपीडी से पीड़ित व्यक्तियों को भी doctor tuspel ls 1 syrup को लेने की सलाह दे सकते हैं। tuspel ls 1 syrup वायुमार्ग की मांसपेशियों को रिलैक्स करके और फेफड़ों के सांस लेने के रास्ते को चौड़ा करती है। tuspel ls 1 syrup को लेने के बाद फेफड़ों के वायुमार्ग चौड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से अस्थमा और सीओपीडी से पीड़ित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में tuspel ls 1 syrup की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में tuspel ls 1 syrup की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन, सिरदर्द होना, भूख कम लगना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, कब्ज होना, दस्त होना, पेट में दर्द, त्वचा पर खुजली, त्वचा पर रैशेस, उल्टी आना और उल्टी आने का मन होना आदि side effects tuspel ls 1 syrup की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि tuspel ls 1 syrup को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। tuspel ls 1 syrup को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 6 साल से लेकर 11 साल के बच्चों को डॉक्टर 5 मिलीलीटर tuspel ls 1 syrup को दिन में 2 बार लेने की सलाह देते हैं और 12 साल से लेकर 17 साल के बच्चों को डॉक्टर 5 मिलीलीटर tuspel ls 1 syrup को दिन में 3 बार लेने की सलाह देते हैं और 18 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलीलीटर tuspel ls 1 syrup को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह दे सकते हैं। tuspel ls 1 syrup की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको tuspel ls 1 syrup को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें।
अब हम डिस्कस करेंगे कि tuspel ls 1 syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। बलगम को बाहर निकालने के लिए और खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपको tuspel ls 1 syrup के साथ साथ हर रोज दिन में दो से लेकर तीन बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए और बर्फ व ज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को tuspel ls 1 syrup या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को tuspel ls 1 syrup का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए tuspel ls 1 syrup का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि tuspel ls 1 syrup स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को tuspel ls 1 syrup को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका tuspel ls 1 syrup से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।